Madhukamini के पौधे पर एक बार फ्लावरिंग हो गई है और दोबारा फूल नहीं खिल रहे हैं तो किस तरीके से हम साल में कई बार इस पर फ्लावरिंग ले सकते हैं, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। ये मधुकामिनी का पौधा है जिसे ऑरेंज जैस्मिन कहते हैं या मुरैया पेनिकुलाटा के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि इसकी चार वेराइटी आती है। जो मुरैया का पौधा ये जो आपको दिख रहा है ये भी इसी की वैरायटी है। एक सबसे छोटी पत्तियों वाला होता है जिसे टेबल कामिनी के नाम से भी जाना जाता है। इन सब की देख रेख एक जैसी होती है। ये जो पौधे होते हैं ये नवंबर से लेकर के फरवरी तक डॉर्मेंट होते हैं, यानी कि उस समय समझ लीजिए ये किसी से बात नहीं करते, खाद पानी उस समय ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन जैसे ही फरवरी आ, आने लगता है, स्प्रिंग की शुरुआत होती है, ये पौधे अपनी रंगत को दिखाने लगते हैं, हरे हरे होने लगते हैं और कलियां बनाने लगते हैं। एक साथ गुच्छों में फूल आते हैं और इनमें बहुत ही अच्छी खुशबू है। यदि मोगरा चमेली के बाद यदि किसी पौधे में खुशबू है तो ये शायद यही पौधा होगा। अब बात यह है कि यदि ये पौधा पहले से आपके पास है तो अब तक दो बार फ्लावरिंग कर चुका होगा, और यदि फ्लावरिंग नहीं कर रहा तो रीज़न क्या है। यदि आपके पौधे में फूल नहीं खिल रहे हैं और पत्तियां जल रही हैं तो इसका सीधा सीधा रीज़न ये है, बढ़ता हुआ टेम्परेचर हमारे पौधे को आजकल जला रहा है। वैसे तो जो सन लविंग पौधे हैं जिन्हें छः सात घंटे की धूप चाहिए, उन पौधों को भी आपको इस धूप से बचा कर रखना है, क्योंकि धूप धूप में अंतर है। यदि नॉर्मल धूप होती और टेम्परेचर 40 डिग्री के अराउंड भी होता तो आप इसे पूरे दिन के सनलाइट में रख सकते हैं, लेकिन 42 से ऊपर टेम्परेचर यदि जा रहा है तो इसे आप ऐसी जगह पे रखेंगे जहां डायरेक्ट सनलाइट मिले भी और ना भी मिले, लेकिन ओपन एरिया हो, ऐसी जगह पे रखना है। मॉर्निंग की सन यदि आपके पौधे को मिलेगी तो उसका कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन अभी जिस तरीके की गर्मी है, जून में 12 बजे के बाद वाली धूप आपके पौधे के इस तरीके से कलियों को भी जला कर रखेगा और नई फ्लावरिंग लेने में दिक्कत भी होगी। अब अगली बात ये करते हैं कि यदि आपके पौधे पर किसी पेस्ट वगैरह का अटैक हो गया है या पत्तियों को उलट पलट कर देखिए, यदि वाइट मिलीबग्स या कोई चिपचिपी सी चीज़ है तो सबसे पहले उसका इलाज कीजिए, यानी कि फंजीसाइड से भी आप स्प्रे कर सकते हैं, और फंजीसाइड नहीं है तो एक चम्मच शैम्पू या लिक्विड डिशवॉश सोप को आप ले लीजिए और एक लीटर पानी में डाल करके बहुत अच्छे से इसे स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे करने के बाद इस पौधे को धूप में ना रखें, शाम के समय स्प्रे करें तो पौधा स्वस्थ होगा और नए नए फ्लावर्स को निकालता रहेगा। इसके फूलों में बहुत ही अच्छी खुशबू होती है, तो इस बात का ध्यान रखें कि जब कलियां बनने लगी हैं उस समय आपको नहीं स्प्रे करना है, अदरवाइज़ वो कलियां खिलेंगी नहीं और इस तरीके से जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ मुरझा कर के गिर जाएँ। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो एक इंच ऊपर से मैं आपको दिखा रही हूँ स्टेम, इतना यदि आप काट देंगे अभी बरसात में तो आपका पौधा बहुत अच्छे से घना हो जाएगा। यानी कि ये जो सॉफ्ट pruning है ये साल में दो या तीन बार आप कर सकते हैं, दो तीन महीने के डिफरेंस पर। इससे पौधे की शेप भी अच्छी हो जाएगी, पौधा घना होता जाएगा और न्यू स्टेम पर नए नए फ्लावरिंग्स को निकालता जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कितने बड़े गमले में आप इसे लगा सकते हैं। यदि आप मिट्टी के गमले में लगाते हैं तो वेल एंड गुड है, आप ज़मीन में इसे लगा सकते हैं। यदि प्लास्टिक के कंटेनर में लगा रहे हैं मेरी तरह तो कम से कम आठ से लेकर के बारह इंच के बीच के कंटेनर का चुनाव करेंगे तो ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएगा। छोटे कंटेनर में भी बहुत ही झाड़ीनुमा और एक पेड़ का आकार ले लेता है। अब बात करते हैं कि सॉइल मीडिया किस तरीके से होनी चाहिए। आप थर्टी परसेंट सैंड में थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल मिला करके इस पौधे को बनाइए। बाकी के रेशियो में कंपोस्ट मिला सकते हैं और फास्फोरस युक्त कोई भी खाद जैसे बोन मिल मिला सकते हैं। यदि आप बोन मिल नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो किचन वेस्ट से कोई खाद यदि आप बनाते हैं तो वो आप मिला सकते हैं। जब भी आपको इसको फर्टिलाइज़ करना है इस पौधे को, उसके पहले इस तरीके से अच्छे से गुड़ाई कर दीजिए। यदि गुड़ाई के दौरान आपको ऐसा दिखता है कि रूट्स ऊपर तक दिखाई पड़ रही हैं या जड़ें ऊपर आ गई हैं तो इसको रीपॉट करने के लिए आपको वेट करना पड़ेगा रेनी सीज़न तक। बरसातों में यदि आप इसे रिपोर्ट करेंगे तो ये पौधा मरेगा भी नहीं और अपनी नई ग्रोथ को बहुत अच्छे से फैलाएगा। इस पौधे को वैसे तो बार बार रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन दो से तीन सालों पर इस तरीके से यदि रूट्स बाहर आ जाएं तो आप इस इस कंटेनर से दो इंच बड़े कंटेनर में आप इसे लगाइए, यानी जितने बड़े कंटेनर में आपने लगा रखा है उसे बड़े कंटेनर में लगाइए। यदि बड़ा कंटेनर आप नहीं ले पा रहे हैं और सेम कंटेनर में इस प्लांट को रखना चाहते हैं तो बरसातों में आप ये कर सकते हैं कि इसे आप जड़ समेत बाहर निकालिए। इसके बाद जो फीडर रूट्स हैं जो निकले हुए हैं पतले पतले रूट्स, उन्हें कट कर दीजिए और कट करके न्यू फ्रेश सॉइल लेकर के वापस भर दीजिए। अब सबसे ज़रूरी बात यह है कि किस तरीके से फर्टिलाइज़ करेंगे और इस पौधे पर दोबारा फ्लावरिंग कैसे ले सकते हैं। इस पौधे के लिए सबसे बेहतरीन जो खाद होता है वो है पोटाश। यदि आपके पास पोटाश है तो एक चम्मच दे सकते हैं। तीन महीने पे वर्मी कंपोस्ट भी देना है जो सॉइल को मजबूती देता है। सॉइल में वर्मी कंपोस्ट हर पौधे को दो तीन महीने पर ज़रूर देना चाहिए। लेकिन ये जो खाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये घरेलू खाद है और इसको देने से बहुत जल्द आप रिजल्ट देख पाएंगे। ये दो छिलके का ही फर्टिलाइज़र देना है, केले के छिलके और प्याज के छिलके के। इन दोनों में फास्फोरस इतनी उपयुक्त मात्रा में होती है कॉम्बिनेशन में कि आपके Madhukamini के पौधे पर बहुत अच्छी आप फ्लावरिंग ले पाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, यदि एक गमले के लिए बना रहे हैं तो दो केले के छिलके और दो प्याज के छिलके लेकर रात भर पानी में भिगो कर रखिए। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितनी आपको ज़रूरत है। अगले दिन आप डायरेक्ट इस पानी को बिना नॉर्मल वाटर मिलाए हुए दे दीजिए। लेकिन यदि ये पानी ओल्ड है यानी कि दो रातों से ज़्यादा आपने भिगो करके रखा है, फिर आप 50-50 के रेशियो में यूज़ करेंगे। 50 परसेंट आप ये फर्टिलाइज़र वाला पानी लेंगे और 50 परसेंट नॉर्मल वाटर और फिर इसे दे देंगे। वीक में दो या तीन बार इसे रिपीट कर सकते हैं, फैब से लेकर के नवंबर तक। नवंबर से फैब के बीच में दो या तीन महीने जब इसके डोरमेंसी का टाइम होगा, उस समय कोई फर्टिलाइज़र नहीं देना है। लेकिन ये जो फर्टिलाइज़र आप देंगे, ये मधुकामिनी के रूट्स के एक्सपेंशन में और पत्तियों को लश ग्रीन लेने में और गुच्छों में फूल लेने में तीनों तरीके से मदद करेगा। तो ये सिर्फ ये दो फ्री के छिलके जो हैं, ये मधुकामिनी पर बहुत ज़्यादा फूल लेने में मदद करेंगे। इस पौधे की यदि आप कटिंग लगाना चाहते हैं या बीजों से ग्रो करना चाहते हैं तो बरसात ही इसका सही टाइम होता है। बरसातों में आप इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। अपने ही पौधे से किसी पुरानी पेंसिल के साइज़ की स्टेम को लेकर के यदि आप मिट्टी में दबाएंगे तो बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगा। बीज भी इसमें तैयार होते हैं काले काले गुड्डी जैसे जो इसके फ्रूट्स होते हैं, उन्हें आप लेकर के और बरसातों में यदि सॉइल में अच्छे से बोएंगे तो कुछ 10 से 15 दिनों बाद ये जर्मिन जर्मिनेट हो जाएगा और इसकी पौध तैयार हो जाएगी। ये जो मधुकामिनी का पौधा है, ये परमानेंट पौधा होता है। पत्तियों को जलने से यदि आप बचा कर रखेंगे तो सालों साल ये आपके गार्डन में चलता जाता है। इसकी खुशबू बहुत ही मनमोहक होती है, इसलिए मधुकामिनी वास्तु के अनुसार भी एक बहुत ही शुभ पौधा है और इसे अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। पॉजिटिव एनर्जी के लिए, मानसिक शांति के लिए ये इस पौधे को आप लगा सकते हैं। धन्यवाद।